गाइज एक ट्रू स्टोरी मैं साल का था यार। ये अभी हाल ही की बात है। साल की उम्र। कल मेरा जन्मदिन था और मैं और एंड्रू, मेरे बर्थडे पर हम क्या खाते हैं? हमने केएफसी क्यों खाया? क्योंकि मैं साल का था और मेरे और एंड्रू के पास खाना नहीं था। मैं डनस्टेबल, यूनाइटेड किंगडम में केएफसी रेस्तरां जाने के लिए अपनी टूटी हुई फोक्सवैगन गोल्फ चलाता था। और मैं अपनी कार में बैठा करता था और कभी भी किसी के बचे हुए खाने को नहीं खाता था अगर उस पर किसी का मुँह गया होता। लेकिन केएफसी में वे बाल्टी खरीदते थे और मैं बैठकर लोगों के बाहर इंतजार करता था जब वे अपना खाना खाकर बाल्टी मेज पर छोड़ देते। और मैं जाकर उस बाल्टी से जाकर तीन या चार चिकन के टुकड़े ले लेता था। और मैं बाल्टियों में छोड़े हुए चिकन के टुकड़े इकट्ठा करता था जो पूरी तरह से ठीक थे। फिर मैं घर जाता था और उस चिकन को फ्रिज में रख देता था। फिर मैं और एंड्रू उसे तोड़कर हमारे चावल में मिला देते थे। और वही हमारा खाना था। यही कारण है कि हमें उस कठिन वर्ष के लिए बनाए रखा। वो वर्ष जब हमारे पास था जब मैं वर्ष का था और आप वर्ष के थे। डबल से चलाया गया। मैं केएफसी से चिकन चोरी करता था क्योंकि मुझे लगा, चलो यार, मैं मरने वाला नहीं। और मैं किक बॉक्सिंग में हार रहा हूँ क्योंकि मेरे पास प्रोटीन कम है। आज का क्या प्लान है जिससे मैं आज निकल जाऊँ? ऐसी मेरी हालत थी। ये एक दुखद कहानी है अगर तुम इससे निकल नहीं पाते। मेरे लिए तो ये खुशियों भरी कहानी है। ये जीत की कहानी है। अब ये तो है एंड्रयू, मेरा बर्थडे है। हम क्या कर रहे हैं? केएफसी। और ये तो बड़ा ही मजाक है। हम वहाँ बैठे हुए हैं, केएफसी खा रहे हैं और हँसते हुए उन दिनों की बातें करते हैं। हम वास्तव में गरीब नहीं थे क्योंकि पापा शतरंज मास्टर थे। उस बारे में बात करनी है? बिल्कुल। तो हाँ, जो असल में काफ़ी अद्भुत है वह ये है कि मैं ऐसा बन गया। हम जल्द ही ट्विच लोगों के बारे में बात करेंगे क्योंकि मैं इन ट्विच बच्चों से बात कर रहा हूँ। वे लाखों और लाखों डॉलर कमा रहे हैं। और यही कारण है कि अगर किसी ने एक दिन के साथ मेरी हालिया धारा देखी तो वह वास्तव में एक अच्छा लड़का है। वो एक अच्छा लड़का है जितना मैंने सोचा था कि यह था, लेकिन वो पसंद है। क्या मैं मोटा हूँ? मैं आपके सारे पैसे के साथ की तरह हूँ। हाँ, अगर सबसे अच्छा जिम हो, सबसे अच्छा पर्सनल ट्रेनर हो और पूरा समय हो तब भी। तुम्हारी स्थिति के अनुसार तुम बेहद बेतुका हो। हमें विश्व चैंपियन बनना था। मैंने विश्व चैंपियन बनने के बाद ही यूरोपीय चैंपियन बना। डबल से ताकत पाओ। हम हर दिन चावल खाते हैं सोचते हुए कि यह सबसे सस्ता खाने का विकल्प है। हमारे पास सार्डीन नहीं है, पर हमें मीट चाहिए। मांस कहाँ से लाएँ? मैंने तो बिना खाने के भी वर्ल्ड चैंपियन बन लिया था। और तो ये बच्चे हैं जिनके पास करोड़ों करोड़ों रुपए हैं। उसके पास सिक्स पैक नहीं है। ये शर्मनाक है, इसलिए मुझे उसे बताना पड़ा। और मैं उसे अपनी पूरी जिंदगी में बताता रहूँगा। भाई मैं तुम्हारी मदद करूँगा। एडेन को बुलाओ, हमारे साथ टाइम पास करो। मैं तुम्हारी मदद करूँगा यार, क्योंकि मैंने कहा, भाई तेरे को जिंदगी कोच की जरूरत है। और ये कहता है, मुझे खुशी है कि जब मैं जवान था तब मैं गरीब था, क्योंकि अगर मैं उस समय अमीर होता और मेरी सोच वही थी तो मैं एक बेहतर किक बॉक्सर होता। पर ये बच्चे जो सारा पैसा कमा लेते हैं और कुछ नहीं करते, उनका नुकसान होता है। अब वो बस सॉफ्ट हो गए हैं, वो नर्म ही रहेंगे। डबल से ताकत पाया गया, डबल से चलाया गया। अगर आप एक मर्द बनना चाहते हो तो आपको कुछ असली चीजों से गुजरना होगा और आपको कुछ ट्रॉमा से गुजरना होगा और उसे अपने अंदर समझना होगा। और यही तुम्हें एक मर्द बनाता है। अगर तुम मुश्किल समय नहीं गुजारा हो तो तुम अच्छे मर्द नहीं हो। कोई आदमी जिंदगी आसान नहीं रही, वो कठिनाइयों के सामने टिक नहीं पाएगा। और मर्द बनने का मतलब है कि आप कठिनाई का सामना करने की क्षमता रखें। यही पूरी बात है। तो हाँ, तुम सही हो। यह एक दुखद कहानी नहीं है, ये हमारे लिए बहुत खुशी की कहानी है।